हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel family funda solution पर। फ्रेंड, मैं हूं नीलम और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा hair toner शेयर करने वाली हूं, एक ऐसा पानी शेयर करने वाली हूं गाइस, जो कि आप अपने बालों में डेली लगा सकते हो। विंटर है फिर भी आप इसको डेली लगा सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा ठंड का एहसास नहीं होगा और किसी भी तरह की हैवीनेस या ईचिंग भी आपको फील नहीं होगी। गाइस, ये पानी इतना ज़्यादा अच्छा है कि आपके बालों की ये ग्रोथ भी करेगा, बालों का झड़ना भी रोकेगा और जैसे आप इसको यूज करोगे उसी हिसाब से आपको इसका अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिलेगा। ये नुस्खा इतना ज़्यादा अच्छा है गाइस कि आप इसको डेली भी अप्लाई कर सकते हो या वीक में दो बार तीन बार भी आप अप्लाई कर सकते हो। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, इसमें सिर्फ दो से तीन चीज़ों का ही मैंने इस्तेमाल किया है।
तो प्लीज़
वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। तो गाइस, इस नुस्खे को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन गैस पर रख दिया है और उसको मैंने और मैंने गैस को ऑन कर दिया है। और अब यहाँ पर मैं एक गिलास पानी डालूँगी। मैं आपको दिखा देती हूँ, इस तरह से एक गिलास है और एक गिलास भरकर मैं इसमें पानी डाल रही हूँ, क्योंकि फ्रेंड ये जो toner है इसे हम दस दिनों तक लगातार अगर इस्तेमाल करें तो भी ये एक गिलास पानी का ये बना हुआ ये toner चल जाता है। और यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। प्याज में प्रचुर मात्रा में सल्फर होता है जो बालों का झड़ना रोकता है, साथ ही सर पे नए बाल उगाने में भी मदद करता है और बालों की hair growth को प्रमोट करता है। तो सबसे पहले गाइस मैं यहाँ पर चाय पत्ती डाल रही हूँ। एक छोटे चम्मच से यहाँ पर मैं दो चम्मच चाय पत्ती डाल रही हूँ। और उसके बाद नेक्स्ट इंग्रेडिएंट गाइस मैं डाल रही हूँ प्याज। प्याज के मैंने स्लाइसेस कट कर लिए हैं और ये प्याज के स्लाइसेस मैं इसमें डाल दूँगी। तो फ्रेंड मैंने इसमें प्याज डाल दिया है। गाइस चाय पत्ती हमारे बालों की चमक को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है, साथ ही बालों का असमय सफ़ेद होना भी रोकती है। और गाइस प्याज में भी सल्फर होता है तो ये हमारे बालों के hair growth को प्रमोट करता है, बालों का झड़ना रोकता है, बालों को असमय सफ़ेद होने से भी रोकता है और बालों की ग्रोथ करता है। तो पानी इसमें थोड़ा सा कम लग रहा है इसलिए मैं आधा गिलास पानी और डाल रही हूँ, क्योंकि ये पकने के बाद अभी थोड़ा पानी जल जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी डाला है। और अब मैं इसको तब तक उबालूंगी जब तक ये प्याज हमारी नरम नहीं हो जाती। जब प्याज नरम हो जाएगी तो इसके सारे इंग्रेडिएंट इस पानी में आ जाएंगे। तो आप देख सकते हो गाइस ये बहुत अच्छे से उबल रहा है और प्याज भी नरम हो गई है। तो गाइस हमारा toner बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है और अब मैं फ्लेम को बंद कर दूंगी और इस toner को ठंडा करके मैं छान के आपको बताऊंगी कि इसको किस तरह से आपको अप्लाई करना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है उसे प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबा दें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आप हमारी वीडियो को देख पाओ। और साथ ही अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो फ्रेंड मैं इसको छान लेती हूँ। अगर आपके पास स्प्रे बोतल है तो इसको छन इसे ठंडा करने के बाद आप स्प्रे बोतल में भर लें और इसे स्प्रे करके आप अपने बालों के स्कैल्प पर और बालों की लेंथ पर अच्छे से अप्लाई करें। गाइस इसे आपको डेली लगाना है। अगर आपके पास डेली समय नहीं है तो आप इसे वीक में एक बार, दो बार या तीन बार भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डेली लगाते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है। आपके बाल बहुत ही तेज़ी से बढ़ते हैं, साथ ही बाल सिल्की और स्मूथ भी होते हैं।
तो बाकी का जो बचा हुआ इंग्रेडिएंट है इसे मैं फेंकूंगी नहीं। आप चाहें तो इसे पीस कर इसका पेस्ट बनाकर इसमें थोड़ी मेहंदी और मेथी दाना का पाउडर मिलाकर इसे आप हेयर पैक की तरह अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं। और उबली हुई बची हुई चाय पत्ती का इस्तेमाल भी मैंने कल के वीडियो में बताया था, तो आप जाकर वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड, मेरे पास स्प्रे बॉटल नहीं है, इसलिए मैं ठंडा करके इसे फिंगर टिप की हेल्प से अपने बालों में लगाऊंगी। गाइज, आप इसे डेली लगाएंगे तो भी आपको किसी भी तरह की ईचिंग नहीं होगी, किसी तरह की आपको अपने बालों में हैवीनेस नहीं फील होगी। और आप इसे डेली लगाओगे और सूखने के बाद ये ये बिल्कुल ही आपके बाल पहले जैसे नॉर्मल हो जाते हैं और किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होती। तो आप जब भी चाहें इसको अपने बालों में रेगुलर अप्लाई कर सकते हैं, या आप अगर शैम्पू करना चाहते हैं तो इसे लग, इसे लगाने के आधे घंटे बाद आप अपने बालों में शैम्पू भी कर सकते हैं। मैं इसको लगातार तीन चार दिनों तक लगाती हूँ, उसके बाद अपने बालों में शैम्पू करती हूँ, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो मैं यहाँ पर फिंगर टिप की ही हेल्प से इसे अपने बालों में अप्लाई कर रही हूँ। और आप चाहें तो
फिंगर टिप की जगह पर कॉटन का इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉटन की हेल्प से इसे अपने बालों के स्कैल्प में और लेंथ में लगा सकते हैं। तो गाइज, इसे आपको अगर आप डेली लगाते हो तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छा होता है।
तो फ्रेंड, इस toner को अगर आप लगातार अपने बालों में लगाते हो, डेली लगाते हो, तो बहुत अच्छी आपको hair growth देखने को मिलती है। तीन से चार इंच आपके बाल बढ़ सकते हैं। और कुछ लोगों की चीज़ें सूट करने के ऊपर होती हैं फ्रेंड, अगर आपको ज़्यादा सूट करता है तो आपके, आपको ये सारे बेनिफिट मिल सकते हैं। तो आप इसे लगाने के बाद अपना फीडबैक हमें शेयर ज़रूर करिए।
ये।
उसका मेरी सिस्टर ने मुझे बताया था और उन्होंने खुद अप्लाई किया था, उनके बाल काफ़ी बढ़े थे और साथ ही बाल बहुत ही खिले खिले, सिल्की, काले और बहुत ही सुंदर दिख रहे थे। तो इसलिए मैंने सोचा मैं ये नुस्खा आपके साथ भी शेयर करती हूँ। toner को आपको सिर्फ स्कैल्प में ही नहीं, अपने बालों की लेंथ में भी लगाना है। स्कैल्प पर लगाएं और अपने बालों की पूरी लेंथ पर लगाएं। हल्के हल्के हाथों से अपने स्कैल्प की भी मसाज करें और अपने बालों की लेंथ की भी मसाज करें। उसके बाद इसे छोड़ दें सूखने के लिए। सूखने के बाद आप चाहें तो कंघी करके अपने बालों को बांध सकते हैं या आप शैम्पू करना चाहें तो शैम्पू भी कर सकते हैं। आई होप को आपको ये वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिए। चैनल सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.